अगर आप भी हैं टूटते झड़ते बालों से बेहद परेशान तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए है। आज की वीडियो में आपको हेयर फॉल का मैं सॉल्यूशन देने वाली हूँ। जी हाँ फ्रेंड, इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें जिससे कि आपको कंप्लीट जानकारी मिल पाए। मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाली हूँ कि आपके बाल टूटते क्यों हैं, आपको हेयर फॉल की समस्या क्यों होती है और आपको हेयर लॉस क्यों होता है। अगर इसका आप रीज़न जान लेंगे तो आपको बहुत ही आसानी होगी इसे रोकना। हम क्या करते हैं, अब जब हमारे बाल टूटने स्टार्ट हो जाते हैं तो इसे रोकने के लिए हम बहुत सारी चीज़ें अपने बालों पे अप्लाई करते हैं जिससे कि हमारे बाल टूट जाए। हम बहुत सारे एड देख के, बहुत सारे लोगों को कहने पे तरह तरह की रेमेडी को अपने बालों पे, नुस्खे को इस्तेमाल करते हैं जिससे कि हमारे बालों का टूटना बंद हो जाए और हमारे बाल लंबे हो जाए। पर ऐसा नहीं होता है, क्योंकि हमारे बालों का टूटने का जो रीज़न होता है, अगर आपको ये पता नहीं है तो आप बहुत सारी रेमेडी यूज कर ले, बहुत सारे महंगी चीज़ें अपने बालों पे यूज कर ले, पर इससे आपके बालों को कोई भी असर नहीं होगा, कोई भी फ़ायदा नहीं मिलेगा। क्योंकि अगर आप जब तक नहीं जानेंगे कि आपके बालों का टूटने का जो मेजर रीज़न है क्या है, क्यों आपके बाल टूट रहे हैं, इसके पीछे क्या कमी है जिससे कि आपके बाल इतने वीक हो गए हैं, तो आप कितनी सारी रेमेडी अपने बालों पे यूज कर लो, बहुत सारे पैसे खर्च कर लो, कितने भी महंगे सीरम, टॉनिक या ऑयल अपने बालों पे लगा ले, इससे आपको एक परसेंट का भी फ़ायदा नहीं मिलेगा। अगर आप जान लेंगे कि आपके बाल क्यों टूट रहे हैं तो बहुत ही आसानी से आप अपने बालों के टूटने की समस्या से निजात पाएंगे, अपने बालों को मोटा, लंबा, घना बना पाएंगे। इसके साथ ही अगर आपको हेयर लॉस की समस्या है, गंजेपन की समस्या हो रही है, तो इसे भी आप रोक कर अपने बालों पे नए बाल उगा पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बालों को लंबा, मोटा, घना करने के लिए सबसे पहले आपको अंदर से फिट होना है, यानी आपको हेल्थी डाइट लेनी है, खूब पानी पीना है जिससे कि आपके शरीर के अंदर किसी भी चीज़ की कमी ना हो। अगर आप अंदर से फिट रहते हैं तो आपके बाल ऑटोमेटिक लंबे, घने, मजबूत होंगे। अगर किसी भी तरह के आपके शरीर के अंदर किसी भी चीज़ की विटामिन या किसी भी चीज़ की कमी है, आपको बालों का टूटना बंद नहीं होगा, आपके बाल धीरे धीरे वीक होते जाएंगे और ये जड़ से निकलने स्टार्ट हो जाएंगे और वहाँ पे नए बाल नहीं उग पाएंगे। इसलिए चाहते हैं कि आपके बाल अगर मजबूत हो, लंबे हों, तो आपको अंदर से फिट होना है, तभी आपके बालों पे कोई भी रेमेडी वर्क करती है। हमारे शरीर के अंदर बहुत सारी हेल्थी चीज़ों को लेना है, खूब पानी पीना है जिससे कि जो भी हमारे शरीर के अंदर विटामिन की कमी है वो पूरी हो सके और इसके जो फ़ायदे हैं हमारे बालों की जड़ों को मिल पाए। क्योंकि हम जो भी चीज़ें अपने शरीर के अंदर देते हैं, यानी कंज्यूम करते हैं, खाते हैं, उसी का असर हमारे चेहरे पे, हमारे बालों पे देखने को मिलता है। अगर आप अच्छी अच्छी चीज़ें खाएंगे, हेल्थी डाइट लेंगी, तो आपकी स्किन चमकदार बनी रहेगी और आपके बाल भी हेल्थी, मोटे, लंबे, घने बने रहेंगे।
इसलिए आपको सबसे पहले अपने ऊपर काम करना है, अपने बालों के लिए आपको हेल्थी डाइट लेनी है, अच्छी अच्छी चीज़ें खानी है, प्रोटीन वाली चीज़ें खानी है, जिससे कि आपके बालों में प्रोटीन मिले। क्योंकि जब हमारे शरीर के अंदर कमी होती है तभी हमारे बाल टूटते हैं। और कोई भी रेमेडी आप अपने बालों पे ट्राई कर लो, कितनी भी सारी चीज़ें अपने बालों पे लगा ले, अगर आप अंदर से फिट नहीं रहेंगे तो इससे आपके बालों को कोई भी फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले आपको हेल्थी डाइट लेनी है। दूसरी चीज़ आपको ये करना है कि आपको अपने बालों पे ऐसी रेमेडी का यूज करना है जिससे कि आपके बालों में नमी बनी रहे, आपके बालों को इससे मजबूती मिले, आपके बाल इससे रिपेयर हों, जिससे कि आपस में आपके बाल ना उलझे और ना टूटे और आपके बालों की जो जड़ें हैं मजबूत रहें, जिससे कि आपके बालों की ग्रोथ अच्छी हो पाए। इसलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक बहुत ही पावरफुल हेयर ग्रोथ शैम्पू बनाना। मैं आपको डे बाय डे आपको तीन रेमेडी बताने वाली हूँ जिससे कि आपके बालों में हेल्प मिल सके, आपके बालों की ग्रोथ बढ़ाने के लिए, हेयर फॉल को रोकने के लिए, हेयर लॉस को ठीक करने के लिए। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ सबसे पहली रेमेडी में आपको एक हेयर ग्रोथ शैम्पू बनाना, क्योंकि 50% लोग ऐसे हैं जो भी अपने बालों को धोती हैं, लड़के हों या लड़की हों, जो भी किसी भी हो, किसी भी एज के हों, बच्चे हों या बड़े हों, सभी इस रेमेडी को यूज कर सकते हैं। बाल धोने के टाइम पे उनके बाल जो हैं गुच्छों में निकलते हैं, इसलिए अगर आपको भी ये समस्या हो रही है बाल धोने के टाइम पे, शैम्पू करते टाइम पे इन विंटर में, तो आज आप इस शैम्पू को बना के अपने बालों को इस तरीके से अपने बालों को धोकर देखें। मैं गारंटी देती हूँ आपके एक भी बाल नहीं टूटेंगे और इसके बहुत सारे फ़ायदे मिलेंगे आपके बालों को। तो ये थी हमारी पहली रेमेडी जो मैं आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे बालों की ग्रोथ के लिए हेयर फॉल शैम्पू बनाने के लिए, जिससे कि आपके बाल ना टूटे। तो इस शैम्पू को बनाने के लिए आपको लेना है एक भगोना, यानी आपको एक पतीला लेना है जिसमें हम इस शैम्पू को बनाएंगे। तो आपको इसमें डालना है एक गिलास के करीब पानी और इसका आपको गर्म कर लेना है। पानी गर्म जब हो जाएगा तो इसमें आपको डालना ही है ब्राह्मी का पाउडर, आपको हिबिस्कस का पाउडर और आपको यहाँ पर डालना है आंवला पाउडर। अगर इनमें से कोई भी चीज़ आपके पास नहीं है तो आप उसे स्किप कर दें और जो चीज़ें आपके पास है आप उन चीज़ों का भी यूज करके इस शैम्पू को बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे हिबिस्कस का पाउडर। अगर आपके पास पाउडर नहीं है गुड़हल का तो आप यहाँ पे फ्रेश फूल का भी यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास फ्लावर भी नहीं है तो उसकी पत्तियाँ का भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। हिबिस्कस जो होती है यानी गुड़हल के फूल जो होते हैं उसके पाउडर जो होते हैं हमारे बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होती है। इसमें विटामिन सी होती है जो कि आपके बालों को रिपेयर करती है, आपके बालों को कंडीशनिंग करने का काम करती है, बालों को सिल्की स्मूथ शाइनी करती है, बालों में एक अच्छा कलर देती है। फिर इसमें आपको डालना है एक चम्मच यहाँ पे ब्राह्मी पाउडर, अच्छे से आपको मिलाना है और एक बॉईल आने तक इसको आपको ऐसे ही छोड़ देना है। और लास्ट में आपको डालना है आंवला पाउडर। मैंने यहाँ पे तीनों पाउडरों का वन वन स्पून लिया है। अगर आपको इनमें से कोई भी चीज़ें नहीं डालनी है तो आप उसे स्किप कर दें। आप यहाँ पे नीम की पत्तियाँ या एलोवेरा का लीफ भी इसमें यूज़ कर सकती हैं, लेकिन मैंने इसे अपने बालों के लिए बनाया है जिससे कि हमारे बालों स्ट्रॉन्ग हो, तो मैंने यहाँ पे यही चीज़ें यूज़ की हैं।
अगर आप इनमें से कोई भी चीज़ हटा भी सकते हैं और यहाँ पे चाहें तो आप इसमें ऐड भी कर सकती हैं। अगर आपके पास एलोवेरा हो, नीम की पत्तियाँ हो, या आप यहाँ पे चाय पत्ती भी यहाँ पे डाल सकती हैं इसे और भी पावरफुल बनाने के लिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही कुक करेंगे जिससे कि अच्छे से जो पाउडर है उसकी बेनिफिट पानी में अच्छे से आ जाए। बस इसी पानी को अपने बाल धोने के टाइम पे यूज़ करेंगे। आंवला जो होता है आपके बालों को ब्लैक करती है, इसमें भी विटामिन सी होती है जो कि आपके बालों को रिपेयर करती है और आपके हेयर फॉल को रोकती है। इसमें जो भी चीज़ें हमने यूज की हैं वो सारी चीज़ें हमारे हेयर ग्रोथ को प्रमोट करती है, जिससे कि हमारे बाल नहीं टूटते हैं और बहुत ही फास्ट आपके बाल ग्रो होने स्टार्ट होते हैं। तो बस आपको इसी पानी में अपने फेवरेट शैम्पू को डाइल्यूट करना है। जो भी शैम्पू अपने बालों पर आप यूज करती हैं, ऐसा नहीं है कि जो शैम्पू मैंने दिखाया आपको वही शैम्पू लेनी है। जो भी शैम्पू अपने बालों के लिए आप यूज़ करती हैं, इस पानी को ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद इसी पानी में आपको अपने शैम्पू को डाइल्यूट करना है। पहले अपने बालों को अच्छे से गीला कर लेना है और इसी शैम्पू से आपको धीरे-धीरे अपने बालों को वॉश करना है। और देखेंगे इस तरीके से बाल धोने से आपके बालों पे एक बहुत ही अच्छी शाइन आएगी, आपके बाल बाउंसी दिखेंगे। फर्स्ट टाइम ही आपको इसके फ़र्क दिखना स्टार्ट हो जाएगा बालों में। तो बस आपको इसी शैम्पू का यूज करना है पूरे विंटर, जिससे कि आपके बाल ना टूटे। और जो भी रेमेडी मैं आपको बताऊंगी, आपको इन सारी रेमेडी को अपने बालों पे यूज करना है, जिससे कि आपको जो हेयर फॉल की समस्या है हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए और आपको जो हेयर लॉस है वो भी दूर हो जाए।
इस शैम्पू को यूज़ करने से आपके बाल टूटने की समस्या, सफ़ेद बाल या आपके बालों में इचिंग होती है या आपके दो मुँहे बालों की समस्या है, बालों में चमक नहीं है, ये सारी समस्या दूर हो जाएंगी। तो आज ही आप इस शैम्पू को बना के अपने बालों को इस तरीके से धोकर देखें। फर्स्ट टाइम में आपको बालों पे बहुत ही अच्छे फ़ायदे देखने को मिलेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। वीडियो थोड़ी सी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और ये थी हमारी फर्स्ट रेमेडी बालों की ग्रोथ के लिए, हेयर फॉल को रोकने के लिए हमारा हेयर ग्रोथ शैम्पू। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बस इतना ही। Bye bye.